Welcome to YouTube channel Santosh Pradhan fire Bihar में आप लोगों का स्वागत है। जो भी मेरे चैनल पे नए हैं वे शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मैं इस वीडियो में बताना चाहता हूँ कि कोई भी व्यक्ति पेड़ से गिर जाता है या रोड एक्सीडेंट में उसका दोनों पैर डैमेज होता है तो कैसे उसको दो आदमी के सहारे फोर स्ट्रक्चर बनाकर कैसे हॉस्पिटल उसको तुरंत पहुंचाया जा सकता है बिना स्ट्रक्चर के। देखिए, और मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि गुड समेरिटन लॉ क्या होता है और one hour golden period time जो मैं बताऊंगा आज ग्राम रक्षा दल सह पुलिस मित्रों के द्वारा ये जो भी बताया जा रहा है कि कोई व्यक्ति का एक पैर डैमेज या टूट जाए तो उसको कैसे एक आदमी के सहारे, कंधे के सहारे और पैर के सहारे उसको हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है। क्योंकि जब भी कोई मरीज टूट जाता है पैर, उसको बहुत तत्काल हॉस्पिटल पहुंचाना आवश्यक होता है। ये हम लोग इस वीडियो में बता रहे हैं और आप लोग आगे वीडियो में और देखिए। मैं बताने जा रहा हूँ कि गुड समेरिटन लॉ क्या होता है। गुड समेरिटन लॉ पहली बार 30 मार्च 2016 को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पारित किया गया। गुड समेरिटन लॉ पहली बार 1 अक्टूबर 2017 को कर्नाटक राज्य में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद एवं कर्नाटक की मेडिकल टीम और WHO जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है उसके द्वारा लागू किया गया। और उसके बाद 1 फरवरी 2019 को पूरे भारत में गुड समेरिटन लॉ लागू किया गया। जब WHO के द्वारा ये सर्वे किया गया, जनगणना किया गया कि रेस्ट एक्सीडेंट में के बारे में, तो दो हज़ार जो पंद्रह सोलह में सर्वे किया गया तो उसमें देखा गया कि भारत में विश्व की कुल गाड़ी की आबादी का पाँच परसेंट गाड़ी जो है भारत में है और दुर्घटना विश्व की ग्यारह परसेंट दुर्घटना भारत में केवल हो रही है। तो WHO ने सर्वे कर किया, उसमें पाया कि यहाँ पर बहुत एक्सीडेंट होता है और ये सर्वे जो होता है WHO द्वारा साल में दस साल के अंतराल पर किया जाता है। जैसे जनगणना भी भारत में दस साल के अंतराल पर होती है, उसी तरह अब जो नया एक्सीडेंट के बारे में सर्वे WHO करेगा वो 2025-26 में करेगा। भारत में 2015 में दुर्घटना जो हुआ था उस पाँच लाख हुआ, जिसमें मौत डेढ़ लाख हुई और 2016 में भी पाँच लाख दुर्घटना हुई रोड एक्सीडेंट द्वारा, जिसमें पाँच लाख मौतें हुई। इसी को देखते हुए गुड समेरिटन लॉ लाया गया। और आपके मन में ख्याल होगा आप लोगों को कि गुड समेरिटन लॉ क्या है, जिससे सड़क पर कोई दुर्घटना हो जाती है लेकिन कोई मदद को आगे नहीं आता। इसकी वजह होती है कि ऐसे मामलों में मदद करने वाले को पुलिस द्वारा परेशान किया जाता था पहले।
कोर्ट का चक्कर बेवजह लगाना पड़ता था, पुलिस स्टेशन जाना पड़ता था, आपको बार बार बुलाया जाता था, हमेशा कभी भी पुलिस आपके घर आ जाती थी, जिससे आसपास समाज में आपका करेक्टर पर ख़राब सा लगता था। कोई सोचता था कि पुलिस इसके घर में हमेशा क्यों आती है। इसी के चक्कर में कोई आम पब्लिक, आम जो रोड यूजर है उसको नहीं बचाते थे। लेकिन अब सरकार ने ऐसे नेक आदमी यानी रोड, गुड रोड यूजर, जो रोड पे चलने वाले आदमी है, उसके संरक्षण के नियम गुड समेरिटन यानी मुसीबत में मदद करने वाले व्यक्ति को पूरी सहायता दी जाएगी। कोई भी पुलिस अधिकारी या कोई अन्य व्यक्ति नाम ये नहीं पहचान पता ऐसे किसी भी व्यक्तिगत विवरण खुलासा करने के लिए मजबूर नहीं करेंगे। देखिए पीएससी के सुमन जी हैं और यहाँ मनीष जी भी उपस्थित हैं। इनका कहना है कि आप लोग यदि मदद करने के लिए आगे आते हैं और आपका समय रोड में जा रहे हैं कहीं दूर और नहीं समय है तो आप 102 नंबर पर डायल भी कर सकते हैं, जिससे रोड में एक्सीडेंट होता है तो उसके लिए पीएससी चाहे हर हॉस्पिटल में जो ब्लॉक स्तर है, अनुमंडल स्तर, तो वहाँ पर दो गाड़ी उपलब्ध है और उसमें एक गाड़ी जनरल के लिए रहता है जो भी होता है, एक गाड़ी रहता है हमेशा रोड एक्सीडेंट चाहे कोई भी स्पेशल में रहता है, वो जाएगी वहाँ पर और उसे उठा लाएगी। और आपके मन में आना चाहिए one hour golden period time के बारे में मैंने बोला था वीडियो में, आप लोग ध्यान से सुनिए और इसको फॉलो भी कीजिए। एक घंटा के अंदर एक्सीडेंट वाले व्यक्ति को फर्स्ट ट्रीटमेंट करवाना यानी एक घंटा के अंदर उस घायल व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाना एवं पट्टी लगाना, इलाज शुरू कर देना। WHO द्वारा रिसर्च किया गया कि दुर्घटना में घायल व्यक्ति को सही टाइम इलाज नहीं करवाने पर मृत्यु हो जाती है। कोई की, क्योंकि खून के साथ साथ ऑक्सीजन का भी शरीर से निकासी होता है, शरीर में कमी होता है, जिससे ब्रेन हेमरेज, हार्ट अटैक भी हो जाती है। WHO ने कहा कि एक घंटा के अंदर व्यक्ति को इलाज करवा दिया जाए तो 50 परसेंट मौतें कम हो जाएगी। और इसी के लिए one hour golden period time लाया गया, क्योंकि कोई भी व्यक्ति किसी को बचाने के लिए आगे नहीं आता था। इसी नेक काम को करने के लिए सुप्रीम कोर्ट और कर्नाटक सरकार और भारत में पहली बार एक फरवरी 2019 को मैंने बताया कि गुड समेरिटन लॉ को लाया गया। देखिए, एक्सीडेंट को क-, जीरो नहीं कर सकते हैं आप, कम कर सकते हैं, क्योंकि आप उसमें inforcement प्रवर्तन लागू करवाना पुलिस द्वारा कराया जाता है, Education शिक्षा के द्वारा, अभियांत्रिकी के द्वारा, आपातकालीन सेवा द्वारा। जो भी मेरे चैनल पर जो भी व्यक्ति देख रहे हैं उस लाइक सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को और बेल आइकन को भी दबाइए। इस तरह का वीडियो देखने के लिए आप लोगों को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।